Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं maruti सुजुकी के बारे में। maruti जो अपनी कार कंपनी है एंड इंडिया की लार्जेस्ट कार मैन्युफैक्चरर है, तो इसको लेकर हम सारी ही बातें डिस्कस करेंगे, एक डिटेल्ड Study करेंगे और ऑलमोस्ट 10-11 पॉइंट्स की अपनी केस Study है जिससे हमें बिजनेस का पोटेंशियल पता चलेगा, जो maruti सुजुकी है उसकी पोजीशन क्या है करंट कार बिजनेस में, क्या उसके एक्सपेंशन प्लान है, क्या चेंजेस हैं, क्या टेक्नोलॉजी है, क्या उन्होंने डेवलपमेंट किए हैं और उसके साथ में हम बैलेंस शीट भी देखेंगे, फिर साथ में हम टेक्निकल पॉइंट्स भी देखेंगे जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न होगा। तो सारी ही चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं और आ, मैं यहाँ पर एक एक करके सारे पॉइंट्स आपके साथ में रखने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें आ, तो एक नंबर सबसे पहले देखना जरूरी है कि इंडिया में आ, जो नंबर ऑफ कार्स हैं वो कितनी है। तो आ, ये एक इंफॉर्मेशन है number of cars per 1000 people in India versus USA. So ये जो न्यूज़ है, जो इंफॉर्मेशन है, आ, ये दिसंबर 2018 की है और आ, आ, अभी तक आ, उसके बाद में ऑलमोस्ट 4 इयर्स हो गए हैं। आ, तो आ, थोड़ा सा नंबर चेंज हुआ होगा, अपग्रेड हुआ होगा, शायद 22 आ, के बदले अभी अपग्रेड होकर 25 हो गया होगा, उससे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है। So 22 people out of a thousand own car, while in US and UK this number is 980 and 850 respectively. तो यानी कि इंडिया में आ, आ, आज की डेट में हम 25 नंबर ले सकते हैं कि 1000 लोगों के ऊपर 25 कार्स हैं आ, और यूएस में ये नंबर 980 है। तो आ, ये एक बहुत बड़ा नंबर है। अगर हम इसी नंबर को एक बार चाइना का नंबर डालकर देखें तो शायद फिगर निकल कर आ जाए। यस, तो फिगर ये निकल कर आई 2021 का नंबर है। In China there are currently fewer than 200 vehicles per 1000 people, और जबकि यूरोप में ये नंबर 800, 600 है एंड अमेरिका में दिस नंबर इज 800। तो आ, ये जो एक इतना बड़ा डिफरेंस है, मीन्स चाइना में पर 1000 पीपल 200 कार्स हैं, इंडिया में ये नंबर अभी 25 है। तो यहाँ से सीधा सीधा 8 टाइम्स होने का सीधा सीधा स्कोप है over a period of next 20 years. तो आ, क्योंकि ये बात बिल्कुल साफ साफ है कि नेक्स्ट 20 इयर्स में जितना चाइना अभी है इतना हम आ, हो जाएंगे आसानी से। जिस तरह से इंडिया में बेस बिल्डिंग है, जो जो चीज़ें इंपोर्ट नहीं होनी चाहिए उसको यहाँ पर डिस्करेज किया जा रहा है, जिससे हम अपनी फॉरेन करेंसी को बचा सकें, इंक्लूडिंग फ्यूल। और जो चीज़ एक्सपोर्ट होनी चाहिए उसको हम एक्सपोर्ट करते जा रहे हैं। जैसे एप्पल ने भी अभी मीन्स इंडिया में प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी है। बाकी भी काफ़ी मीन्स एक अच्छे स्ट्रेटजिक वे में सारे मूव लिए जा रहे हैं कि जो चीज़ें हम इंडिया में इंपोर्ट करते हैं उस इंपोर्ट को इंडिया में ही बनाया जाए, बाकी बाहर की कंट्रीज से ना लाया जाए। इसीलिए टेस्ला को अभी तक बाहर रखा गया।
क्योंकि टेस्ला का कहना था कि मैं चाइना में बनाऊंगा, इंडिया में बेचूंगा, तो आ, सिंपल सी बात है कि अगर इंडिया में अपना माल बेचना है तो इंडिया में आपको बनाना पड़ेगा, बाहर से लाना अलाउ नहीं है, खासतौर से जब आप मास प्रोडक्शन की बातें कर रहे हो, मीन्स मास में चीजें सेल करने की बात कर रहे हो। तो यहाँ ये एक ओवरऑल एक अच्छा बड़ा बिजनेस का मीन्स स्कोप है यहाँ से सीधा सीधा ग्रो करने का। तो बिजनेस में यहाँ पर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है। इसी बिजनेस को एक बार और समझने के लिए मैं आपको एक नंबर और आपके सामने शेयर करना चाहता हूँ कि इंडिया में जो टोटल व्हीकल्स हैं आ, उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से है। इंडिया में सेवेंटी फाइव परसेंट यानी कि इसमें हमने टू व्हीलर्स भी लिए, इसमें कार्स भी लिए और इसमें बाकी आ, जो अपने व्हीकल्स हैं वो भी काउंट किए। सो फिफ्टीन परसेंट कार्स हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट टू व्हीलर्स हैं। तो ये जो सेवेंटी फाइव परसेंट टू व्हीलर है और सिर्फ फिफ्टीन परसेंट कार्स हैं, एक्चुअल में जब हम ट्वेंटी ईयर्स बाद की बात देखते हैं तो शायद ये नंबर रिवर्स हो चुका होगा। ट्वेंटी ईयर्स में नहीं तो ट्वेंटी फाइव ईयर्स में फिफ्टीन परसेंट टू व्हीलर्स होंगे और सेवेंटी फाइव परसेंट यहाँ पर कार्स होंगी। तो जो मैक्रो बिजनेस का नंबर है कार्स को लेकर वो आ, काफ़ी अच्छा है यहाँ पर और यहाँ से काफ़ी ऊपर हम यहाँ पर ग्रोथ देख सकते हैं इस पूरी इंडस्ट्री की, पूरे बिजनेस की। तो ये बिजनेस की बात हो गई। सेकंड पॉइंट हम लेकर चलते हैं अब यहाँ पर कंपनीज को लेकर कि इस बिजनेस में कौन-कौन सी कंपनीज हैं आ, जो मार्केट में प्ले कर रही हैं और किसका कितना मार्केट शेयर है। तो इस चीज को लेकर अगर हम एक नंबर देखें तो यहाँ ये नंबर नजर आता है, मारुति सुजुकी लार्जेस्ट प्लेयर है जिसका 47.4% मार्केट शेयर है। हो सकता है थोड़ा बहुत ये नंबर ऊपर नीचे हुआ हो फिलहाल, बट दैट्स ओके। तो ओवरऑल हमें सिनेरियो पता चल जाएगा। हुंडई सेकंड नंबर पर है, टाटा थर्ड नंबर पर है, शायद टाटा भी सेकंड नंबर पर आ सकती है मे बी, अभी वो नंबर्स देखने होंगे। Kia one of the main player है uh, और Mahindra and Mahindra, then Renault, then Honda, then Toyota. So one two three four five six seven eight, ये एट हैं और साथ में फॉक्सवैगन भी है और उसके साथ में हमारा स्कोडा भी है। हालांकि दोनों सेम ग्रुप से हैं दोनों कंपनीज। तो ये हमारी जनरल कार्स बनाने वाली कंपनीज हैं। इनसे अलग जो बाकी नंबर्स हैं जैसे मर्सिडीज है, लैंड रोवर है, लैंड रोवर हम टाटा में यहाँ पर काउंट कर सकते हैं, और बीएमडब्ल्यू है, ऑडी है और बाकी भी जो बाहर से सीधी सीधी इंपोर्ट होती हैं यूनिट्स, फेरारी वगैरह, तो उनकी हम बात नहीं कर रहे हैं because वो वैसे भी जो डेवलप्ड वर्ल्ड है वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा वो कार्स नहीं होती। तो ऑलमोस्ट अगर हम देखें तो टेन प्लेयर्स हैं, एट तो हमने यहीं पर लिस्ट में देख लिए, these are the eight players, और साथ में हमने स्कोडा एंड फॉक्सवैगन को साथ में ऐड कर लिया। So ten players general category को यहाँ पर सप्लाई करते हैं और uh, उसके बाद में फोर प्लेयर्स हैं जो लग्जरी कार्स में हैं। लग्जरी कार्स में जैसे जे एल आर है और आपका वोल्वो है, बीएमडब्ल्यू है, ओडी है एंड मर्सिडीज है, लेकिन वो नंबर बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होता, तो यहाँ मार्केट शेयर में वो कहीं भी काउंट नहीं होगा। और जो हम नंबर की बात कर रहे हैं ओवरऑल की आने वाले टाइम में पर 1000 पीपल 200 के आसपास नंबर हो जाएगा इंडिया में भी, जो करंटली 25 के आसपास है। तो उसमें तब भी जो लग्जरी कार्स हैं वो बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं करती। तो ये ओवरऑल ये नंबर्स इसी तरीके से काम करते हैं। तो ये जो सारे प्लेयर्स हैं, अब इन प्लेयर्स में अगर हम एक बात देखने लगे कि लिस्टेड कंपनीज कौन-कौन सी हैं, this is the next drill down situation, means एक और स्टेप फर्दर हम जा रहे हैं deep down. So Maruti is listed in India, Hyundai is not listed, Tata is listed, Kia is not listed, Mahindra is listed और uh, उसके साथ में फिर रेनो लिस्टेड नहीं है, होंडा लिस्टेड नहीं है, टोयोटा लिस्टेड नहीं है। और जो हमने बाकी कंपनीज की बात की, यहाँ पर जो स्कोडा है वो लिस्टेड नहीं है, फोक्सवैगन लिस्टेड नहीं है, बीएमडब्ल्यू, ऑडी, मर्सिडीज, वोल्वो, ये सब इंडिया में लिस्टेड नहीं है। तो लिस्टेड कंपनीज कौन-कौन सी हैं? लिस्टेड कंपनीज सिर्फ इंडिया में थ्री हैं जो कार्स बनाती हैं, maruti, टाटा एंड यहाँ पर थर्ड नंबर है महिंद्रा एंड महिंद्रा का। अब इनमें से प्योर इंडियन कार प्लेयर कौन सी कंपनीज हैं? वो सिर्फ और सिर्फ एक है, maruti. क्यों? क्योंकि महिंद्रा एंड महिंद्रा वैसे तो प्योर इंडियन कार प्लेयर है, लेकिन महिंद्रा एंड महिंद्रा में अगर आप जाकर देखोगे तो आ, कुछ चीजें आपको एक्स्ट्रा निकल कर आएंगी। जैसे आ, मैं आपको बताना चाहता हूं, यहाँ पर हम टेक महिंद्रा का एक बार डेटा ओपन करते हैं, इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न में आते हैं, यहाँ जाकर देखते हैं तो महिंद्रा एंड महिंद्रा यहाँ पर नजर आता है। महिंद्रा एंड महिंद्रा के पास इसकी 25.47% हिस्सेदारी है और किस किस कंपनीज में कितनी कितनी हिस्सेदारी है वो हमें यहाँ नजर आ जाता है। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा में Mahindra and Mahindra is the owner of Mahindra and Mahindra Financial Services, CIE, EPC, Mahindra Holidays, Mahindra Life, Mahindra Logistics, Swaraj Engines and Tech Mahindra. यानी कि Mahindra and Mahindra is not only Mahindra and Mahindra, बल्कि एक ग्रुप ऑफ कंपनीज का मींस एक कॉन्ग्लोमरेट है। जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज है, रिलायंस इंडस्ट्रीज को सिर्फ एनर्जी नहीं बोला जा सकता, या फिर रिटेल नहीं बोला जा सकता, टेलीकॉम नहीं बोला जा सकता, फाइनेंशियल नहीं बोला जा सकता। तो आ, ये आ, बहुत सारा एक आ, मिक्स है, आ, किसी भी एक प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। तो इसीलिए Mahindra and Mahindra is not a pure car player. Mahindra and Mahindra company जो है वो अलग बात है कि इनके प्रोडक्ट सिर्फ इंडिया में है, लेकिन पूरी कंपनी के ऊपर अगर महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयर को हमें लेना है तो सिर्फ जो कार सेगमेंट है अगर वो यहाँ पर आ, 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 अच्छा परफॉर्म करेगा तो जरूरी नहीं है कि कंपनी पूरा अच्छा परफॉर्म करे, क्योंकि अगर जो बाकी डिविजन्स हैं अगर उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, क्योंकि इसमें आईटी भी है, ऑटो कंपोनेंट्स अदर्स अदर्स भी हैं, और इसमें हॉलीडेज कंपनी भी है, और इसमें फाइनेंशियल सर्विस कंपनी भी है, अगर उन्होंने अच्छा नहीं किया तो महिंद्रा एंड महिंद्रा अच्छा नहीं कर सकती। तो आ, तो यहाँ पर आ, जो बाकी कंपनीज हैं वो तो अलग हटी गई, वो लिस्टेड ही नहीं है इंडिया में। तीन कंपनीज लिस्टेड है, Maruti, Tata and Mahindra. Mahindra and Mahindra को आप इसलिए प्योर कार प्ले इंडिया में नहीं बोल सकते, बहुत सारी कंपनीज है जैसे मैंने बताया। टाटा को इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि जो जे का मेन बिजनेस है that is not from India but from the developed countries. And JLR जब इंडिया में इतना डाइसी है कि उसके नंबर्स को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, कभी ऊपर चली जाती है सिचुएशन, कभी नीचे चली जाती है। आ, हम अगर यहाँ पर देखें पी एंड एल स्टेटमेंट को तो कभी हमारा प्रॉफिट 9000 से बढ़कर 14,000 हो जाता है, <clears throat> फिर उसके बाद में 9000, फिर 14,000, फिर कम होता चला जाता है, फिर बढ़ जाता है, फिर बहुत ज़्यादा लॉस में आता है, फिर लॉस कम होना शुरू हो जाता है और फिलहाल फिर वापस से एक क्वार्टर के नंबर प्लस में आ जाते हैं और शायद मार्च के नंबर्स और ज़्यादा प्लस में आएंगे। And this is all because of JLR, Jaguar Land Rover की वजह से, जो इंटरनेशनल मार्केट में इनके हाई एंड प्रोडक्ट सेल होते हैं। तो इसलिए टाटा मोटर्स को प्योर इंडियन कार प्लेयर नहीं कहा जा सकता। Even if Harrier has done well, even if जो आ, इनकी बाकी नेक्सन है या फिर सफारी है या फिर टाटा पंच है, ये कम, ये कार्स बहुत अच्छा कर रही हैं, उससे नीचे भी कार्स अच्छा कर रही हैं, इलेक्ट्रिक में जो इनकी नेक्सन है वो भी अच्छा कर रही है। उसके बावजूद भी आ, पिछले काफ़ी क्वार्टर्स एंड पिछले काफ़ी साल यहाँ पर बेकार गए हैं टाटा के, जस्ट because यहाँ पर जेएलआर की ही मेन रेवेन्यू है और, आ, और इसमें ट्रक्स भी हैं, कमर्शियल व्हीकल्स भी हैं। तो ये अगर हम इस नंबर को देखने लगें कि कार का कितना बड़ा नंबर है, तो हम यहाँ पर पी एंड एल स्टेटमेंट में देखते हैं तो कंसोलिडेटेड रेवेन्यू 3 लाख करोड़ की है एंड स्टैंड अलोन रेवेन्यू सिर्फ 62,000 करोड़ की है। यानी कि जो इंडियन बिजनेस है that is giving revenue of 62,000 and overall कुल मिलाकर देखें तो 3,18,000, यानी कि बाहर का बिजनेस यहाँ पर 2,50,000 करोड़ का है, इंडियन बिजनेस सिर्फ 60,000 करोड़ का है, यानी कि 1/4 है बाहर के बिजनेस के कंपैरिजन में। और इस इंडियन बिजनेस में भी जो आ, कार का सेगमेंट है वो उसमें भी बहुत छोटा सा है, शायद यहाँ पर प्रोडक्ट सेगमेंट करके आ जाए, नहीं आया तो प्रोडक्ट सेगमेंट करके अगर हम देखें तो नहीं नजर आता है। आ, हमें अंदर डिटेल में फर्दर यहाँ पर जाना पड़ेगा, शायद बैलेंस शीट में जाना पड़ेगा, वहाँ के नंबर्स देखने पड़ेंगे। लेकिन आ, अगर हम 60,000 करोड़ जो इंडियन बिजनेस है उसका हाफ भी लेकर चलें तो सिर्फ 30,000 करोड़ के आसपास का बिजनेस है ओवरऑल, जबकि 3,18,000 है। यानी कि Indian car business Tata Motors का 10% के आसपास है टोटल रेवेन्यू का। यानी कि जितना मर्जी अच्छा हो जाए, जब तक बाहर के सेगमेंट नहीं सुधरेंगे और इसमें जो ट्रक का बिजनेस है, कमर्शियल व्हीकल्स का बिजनेस है इंक्लूडिंग बसेस, जब तक वो ठीक नहीं होगी टाटा मोटर्स उतना अच्छा नहीं कर सकता जितनी यहाँ पर डिमांड बची हुई है। जैसे हमने देखा इस बिजनेस में इंडिया में 25 कार्स हैं पर 1000 पीपल, चाइना में 200 हैं और अमेरिका में 800 के आसपास हैं। एक नंबर 800 कह रहा है और दूसरा नंबर 980 कह रहा है। तो 800 भी अगर हम मानकर चलें तो ये बहुत बड़ा गैप है। इस गैप को यहाँ पर टाटा मोटर्स में भी प्रॉब्लम नजर आ रही है कि वो सीधा-सीधा लिंक नहीं है सिर्फ इस बिजनेस से, इस कंपनी का इस बिजनेस से, कार के बिजनेस से, और ना ही महिंद्रा एंड महिंद्रा का है जो कंपनी की हम बात कर रहे हैं, क्योंकि महिंद्रा एंड महिंद्रा में, महिंद्रा एंड महिंद्रा में बाकी सारे बिजनेसेस भी हैं, उसका टेक महिंद्रा भी है, फाइनेंशियल सर्विस भी है और हॉलीडेज भी है, लॉजिस्टिक्स भी है।
बाकी सारी कंपनीज भी हैं। और जितने भी अदर प्लेयर्स हैं इंक्लूडिंग हुंडई और किया और आपका टोयोटा या फिर रेनो, निशान या फिर Skoda, Volkswagen, BMW, Modi, BMW, Audi and Mercedes, not Modi, तो यहाँ पर वो सारी कंपनीज तो लिस्टेड ही नहीं है। तो फाइनली हमारे पास कौन सा प्योर प्ले निकल कर आता है? सिर्फ एक, जिसको कहते हैं मारुति सुजुकी। तो मारुति के ही यहाँ पर एक ऐसा प्लेयर है जो इस पूरे सेगमेंट में, मींस इस पूरी ग्रोथ में सीधा-सीधा पार्टिसिपेट करता हुआ नजर आता है। तो ये एक कीन प्लेयर है। अब हम बात करते हैं कि इस प्लेयर जो मारुति है इसकी आगे ग्रोथ कैसे होगी, उसके क्या यहाँ पर नंबर्स नजर आते हैं। सबसे पहली बात, आज की डेट में कंपनी के तीन यहाँ पर प्लांट हैं। बेसिकली इंडियन मारुति सुजुकी के दो प्लांट हैं, एक मानेसर आईएमटी में है जो हरियाणा में है, और दूसरा गुड़गांव में है, वो भी हरियाणा में है, और जो तीसरा प्लांट है वो गुजरात में है। वो प्लांट एक्चुअल में मारुति सुजुकी का प्लांट नहीं है, वो सुजुकी कॉरपोरेशन जो जापान की मास्टर मींस इनकी पेरेंट कंपनी है, मारुति सुजुकी की जो पेरेंट कंपनी है सुजुकी कॉरपोरेशन जापान, वो उसका प्लांट है, यानी कि वो एसेट उनकी है। आ, तो यहाँ पर उसका इंपैक्ट क्या है? इंपैक्ट ये है कि एसेट उसको बिलोंग करती है जो पेरेंट कंपनी है, लेकिन ये पेरेंट कंपनी जितना भी प्रोडक्शन करती है गुजरात के प्लांट में, इसको फर्दर कॉस्ट ऐड करने के बदले सेम कॉस्ट पर सप्लाई करती है अपने मारुति प्लांट को, या, या इस मारुति प्लांट को नहीं, मारुति कंपनी को, यानी कि मारुति सुजुकी को सेम सप्लाई होती है। तो सिर्फ एसेट बिलोंग करती है जापान को, लेकिन पूरा बिजनेस मारुति सुजुकी के थ्रू ही होता है। जितनी भी सेल्स है, जो प्रॉफिटेबिलिटी वगैरह है, वो सब चीजें मारुति सुजुकी की थ्रू ही होती हैं। तो सिर्फ बुक वैल्यू का यहाँ पर इंपैक्ट है, जो ग्रोथ है उस ग्रोथ को हम सारा का सारा मारुति सुजुकी में यहाँ पर काउंट कर सकते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर थ्री प्लांट्स हैं इस तरीके से मिलाकर। सो, जो गुजरात का प्लांट है उसकी कैपेसिटी है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड यूनिट्स, और जो बाकी दो प्लांट्स हैं मानेसर और गुड़गांव के, उनकी कैपेसिटी है फिफ्टीन लाख यूनिट्स पर अनम, यानी कि टोटल कैपेसिटी मारुति सुजुकी की आज की डेट में twenty two lakh fifty thousand units की है। अब जो इनका एक्सपेंशन हो रहा है, मैं एक्सपेंशन की बात करता हूं यहां पर, और एक्सपेंशन हो रहा है सोनीपत में प्लांट यहां पर जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। और सोनीपत में जो प्लांट यहां पर लग रहा है उसकी जो कैपेसिटी है, उसकी कैपेसिटी है यहां पर वन मिलियन कार्स बनाने की, यानी कि अभी जो कैपेसिटी है ट्वेंटी फाइव लाख का, ट्वेंटी फाइव लाख कार्स की है, और यहां पर एक्सपेंशन हो रहा है टेन लाख कार्स का सोनीपत में। और Kharkhoda is the again I M T इंडस्ट्रियल मॉडर्न मॉडल टाउनशिप, यानी कि एक uh, पूरा सिस्टमेटिक अप्रोच से बनाया हुआ एरिया जहां पर सिर्फ इंडस्ट्रीज हैं, जिससे उसी तरीके से वहां पर फैसिलिटीज दी जा सकें। सेम एरिया यहाँ पर मानेसर में है और सेम ही यहाँ पर सोनीपत में है। आ, तो आ, ये एक अच्छी बड़ी ग्रोथ है आ, क्योंकि 25 लाख अभी कैपेसिटी है, 10 लाख की कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, यानी कि 40% से यहाँ पर कैपेसिटी सीधी सीधी बढ़ रही है। ये एक अच्छा अच्छी पोजीशन है। अब यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी चेंज हुई है फिलहाल, जो इंडिया का मोटिव है कि हम आ, इस फॉसिल फ्यूल को यूज करने के बदले जो डीजल एंड पेट्रोल है इसको यूज कम कम करके हम सीएनजी और आ, जो गैसेस हैं उसका यूज किया जाए, फ्लेक्सी फ्यूल का यूज किया जाए, जिससे हम एथेनॉल यूज कर सकें और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बना सकें। तो इसको लेकर ये क्या काम कर रहे हैं वो भी मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूं। तो यहाँ पर हम अगर इस बात को आगे चल के देखने लगे, so company Maruti Suzuki has set up one lithium ion battery manufacturing plant with joint venture with Toshiba, और इसका प्रोडक्शन भी स्टार्ट हो चुका है 2021 में। तो ये स्टार्ट हो चुका है और इन्हीं सब चीज़ों को यूज़ करके जो अभी न्यू कार्स लॉन्च हुई, हाई हाई राइडर जो टोयोटा की है और जो ग्रैंड विटारा है या फिर ब्रेजा है, उन सब चीज़ों में जो बैटरीज यूज हो रही हैं वो यहीं से यूज हो रही हैं। And second manufacturing facility is coming up with an additional investment of 7300 crore rupees. Uh, तो ये एक वन बिलियन डॉलर की फर्दर कैपेसिटी लगा रहे हैं। तो ये एक्सपेंशन का पार्ट है, ये एक एक्सपेंशन हो रहा है। साथ में अगर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करने लगे, then electric vehicles को लेकर भी इन्होंने uh, बताया है कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में 2024-25 में company is coming up with new electric vehicle और ये जल्दी ही आ जाएगा। मॉडल इसका मीन्स शोकेस कर चुके हैं ये जनवरी 2023 में जो कॉन्सेप्ट व्हीकल है, और ये एक बार के फुल चार्ज में 550 किलोमीटर्स के आसपास चलेगी। सो इलेक्ट्रिक व्हीकल में भी ये पीछे नहीं रहने वाले, आ, ये चीजें आनी शुरू हो जाएंगी जल्दी ही, और तब तक शायद थोड़ा सा आ, जो प्लेटफॉर्म है वो भी इंप्रूव हो जाएगा। साथ में एक और यहाँ पर मैं बात करता हूँ, जो फ्लेक्सी फ्यूल इंजन की बात हम कर रहे हैं, सो फ्लेक्सी फ्यूल इंजन यानी कि जिसमें एथेनॉल 85% तक हो सकता है, सिर्फ पेट्रोल 15% चाहिए होगा। सो वैगन are उसके लिए भी तैयार हो रही है और ये भी 2025 में यहाँ पर लॉन्च हो जाएगी। तो यहाँ पर ओवरऑल कैपेसिटी 10 लाख कार से बढ़ा रहे हैं और यहाँ पर बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी भी बढ़ा रहे हैं, उसके साथ में फ्लेक्सी फ्यूल इंजन भी आ रहा है और यहाँ पर इलेक्ट्रिक व्हीकल भी आ रहा है। And they have got a very big success जो आ, इनकी हाइब्रिड कार्स हैं, जो हाइब्रिड आपकी बैटरी ऑपरेटेड हाइब्रिड है, जो नॉन रिचार्जेबल है, यानी कि अलग से प्लग इन करके रिचार्ज नहीं करना, जो गाड़ी रन करेगी उसी से रिचार्ज होगी। और ये सब हुआ एक्चुअल में जो इनका टाई अप हुआ टोयोटा के साथ। टोयोटा के साथ इन्होंने जॉइंट वेंचर किया है। Both companies will now start production of new SUV model developed by Suzuki at Toyota plant. तो यहां पर इसको आ, हुआ क्या है, बेसिकली प्रोडक्शन की है, मींस डेवलप किया है सुजुकी ने with the help of technology provided by Toyota at Toyota plant. तो uh, ये इनका आपस में कोलैबोरेशन है। इस कोलैबोरेशन में maruti, जो maruti सुजुकी नहीं, जो पेरेंट कंपनी है सुजुकी, सुजुकी टोयोटा के कुछ शेयर्स परचेज करेगी एंड टोयोटा सुजुकी के शेयर्स परचेज करेगी, जिससे ये एक दूसरे की ओनरशिप रख सकें और एक दूसरे के फायदे को अपना फायदा देखा जा सके। तो ये एक इतनी अच्छी डेवलपमेंट है क्योंकि टोयोटा के पास टेक्नोलॉजी की कमी नहीं है। They are world's largest car manufacturer और हमेशा से एडवांस रहे हैं। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट की जब हम मैं बात करता हूं तो कभी फॉक्सवैगन ग्रुप वर्ल्ड्स लार्जेस्ट हो जाता है और कभी टोयोटा वर्ल्ड्स लार्जेस्ट हो जाता है। तो ये दो ग्रुप वर्ल्ड्स लार्जेस्ट हैं। तो ये आ, सारे एडवांटेज यहां पर maruti सुजुकी को मिल रहे हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, इसके फाइनेंशियल्स की तरफ जाते हैं। जब फाइनेंशियल्स की तरफ हम जाते हैं तो सबसे पहली बात यहां पर आपको नजर आएगी, this is a debt free company. ये पूरी तरीके से डेट फ्री कंपनी है। कंपनी के ऊपर आ, कुछ भी लोन नहीं है, सारा का सारा अपना ही पैसा है। और साथ में अगर आप देखोगे, they have a proven track record of increasing share holders money. 14,000 crore rupees का जो इनका फंड था कंपनी का, that has grown up to 57,000 crore rupees, four times हो गया है। और जो फिक्स्ड एसेट्स इन्होंने लगातार बढ़ाई है, जो न्यू प्लांट्स लगाते गए हैं, वो सारा का सारा अपने प्रॉफिट से लगाया है। इनको लोन लेने की जरूरत नहीं पड़ी है। लोन बिल्कुल नाम मात्र का है, छोटा सा है, यानी कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अदर एसेट्स की बात करें तो इनके पास कैश रिजर्व अभी भी है, किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं है। जो ट्रेड रिसीवेबल्स हैं वो सिर्फ बिजनेस के साथ थोड़े से बढ़े हैं, अदरवाइज कंपनी का मीन्स ऐसा नहीं है कि कंपनी को पैसे लेने हैं और पैसे इनको वापस नहीं मिले। So everything is absolutely fine. अब हम इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जो पब्लिक के पास शेयर्स हैं that is only 3.89%, 56% हिस्सेदारी सुजुकी मोटर कॉर्पोरेशन के पास है, जो जापानीज कंपनी है। एफआईआईज के पास 21% है। डीआईआईज ने अपनी होल्डिंग बढ़ाकर 16.69% से इंक्रीज करके 18.89 कर दी है एंड पब्लिक के पास ये शेयर होल्डिंग कम हो गई है। तो ये एक फर्दर यहां पर प्लस पॉइंट है। और एक और जो चीज मैं बताना चाहता हूं, यहां पर जो लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं, those are the amazing results जो दिसंबर क्वार्टर में आए थे। 2392 करोड़ यानी कि 2400 करोड़ का ये नेट प्रॉफिट है और 2400 करोड़ को अगर 4 से मल्टीप्लाई करके अगर सेम प्रॉफिट्स आते हैं देखा जाए तो यहाँ पर ये 9600 करोड़ के आसपास आता है, जो हाईएस्ट एवर नंबर हमारा बैठता है, क्योंकि इससे पहले आज तक भी इतने अच्छे नंबर्स नहीं आए हैं। ये हाईएस्ट एवर परफॉर्मेंस है और जैसे ही आ, अपना आ, ये न्यू प्लांट स्टार्ट होगा, यहाँ पर कैपेसिटी बढ़ जाएगी, सीधा सीधा आगे की यहाँ से ग्रोथ नजर आती है। ये सब चीजें मीन्स सब कुछ अमेजिंग है। ओवरऑल बिजनेस यानी कि कारों का बिजनेस बहुत ज्यादा ग्रोथ है, हमने डिस्कस कर लिया। जो प्लेयर्स हैं इंडिया में उसमें से सिर्फ तीन ही प्लेयर लिस्टेड हैं, बाकी लिस्टेड नहीं है। जो प्लेयर लिस्टेड हैं उसमें से टाटा की जो प्रॉब्लम है या फिर जो अच्छाई भी हो सकती है आने वाले टाइम में, वो मीन्स वो अच्छे फेवर में भी आ सकती है, वो जेएलआर है जिसका इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा कुछ भी रोल नहीं है। और जो महिंद्रा एंड महिंद्रा है, Mahindra and Mahindra limited is not a pure car player, उसमें बाकी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी और लॉजिस्टिक और हॉलीडे कंपनीज भी हैं। और maruti एक अकेली कंपनी है जो प्योर प्ले है, जिसको सीधा सीधा इसका बेनिफिट मिल रहा है। उसमें इन्होंने टोयोटा के साथ टेक्नोलॉजी को लेकर एडवांसमेंट कर ली है, कोलेब्रेशन कर लिया है शेयर स्वैप्स के साथ, और उसमें इनका प्रोडक्शन भी बढ़ रहा है। इन्होंने नए प्लांट भी लगा रहे हैं, बैटरी का प्लांट लगा चुके हैं, उसकी कैपेसिटी भी बढ़ा रहे हैं नया प्लांट लगाकर। और यहाँ पर फाइनेंशियल्स में डेट फ्री कंपनी है, हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिटेबिलिटी है, और इनका शेयर होल्डिंग में भी अगर हम जाकर देखें तो स्ट्रॉन्ग हैंड्स में है, पब्लिक के पास सिर्फ थ्री परसेंट है। ये सारी चीजें सुपर्ब है। अब यहाँ पर एक बार टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करते हैं। टेक्निकल चार्ट पैटर्न की जब हम बात करते हैं, so stock is trading at the same level where it was trading in 2017 के एंड में, 2017 दिसंबर 2017 में company was trading at the same price. Company ने जो हाईएस्ट एवर प्राइस यहाँ पर जो लेवल टच किया था highest ever, that was in December 17 and this price was almost 10,000। अभी भी उससे थोड़ा सा नीचे ही है, but this is amazing pattern. और अमेजिंग पैटर्न में मैं आपको कुछ चीज दिखाना चाहता हूं कि ये प्राइस एक्शन है। बेसिकली प्राइस एक्शन में अगर आप देखोगे uh, तो जो पहले रेसिस्टेंस था, यहां पर ये रेसिस्टेंस बना, उसके बाद में फिर ये रेसिस्टेंस बना और यहां से इसने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद में uh, वापस से नीचे आया और उसके बाद में अभी ये सेम लेवल पर सपोर्ट ले रहा है जहां पर पहले रेसिस्टेंस था। सो this was the यहाँ पर this was the resistance one and this was the resistance two and same level पर it has become support one and it has become support two. तो ये एक अच्छा पॉइंट है। उसके साथ में आ, अभी भी आ, बाहर बार बार ये नीचे आता है, ऊपर जाता है, और ये एक लेवल है जिसके नीचे आया और ये एक अच्छा सा basically reverse head and shoulder pattern बनता है। So this is the left shoulder, this is the head, और इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे हमें इस तरीके से देखना पड़ेगा। बिल्कुल उतना शार्प यहाँ पर नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। इसको हम थोड़ा सा मार्केट में जो बिहेवियर रहा थोड़ा सा उसके चलते हमें देखना पड़ेगा। तो यहाँ से जब हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट आया है, अब यहाँ से प्रोडक्शन वगैरह सब कुछ बढ़ रहा है, जितनी प्रॉब्लम्स थी वो यहाँ पर सारी खत्म हो रही हैं। तो जो रैली इसने पहले यहाँ पर ली थी सेम इसी तरह की कंसोलिडेशन के बाद में अगर आप यहाँ पर देखोगे, this was the same level जिस जो यहाँ पर इस तरह का था और यहाँ से इसने सेम रैली दिखाई थी एक अच्छी ग्रोथ के साथ में और नीचे जर्क लेकर फिर से इसने रैली दिखाई थी। सेम चीज यहाँ से स्टार्ट हो सकती है। तो जो अभी लेवल 8000 के आसपास नजर आ रहे हैं, ये इस तरह से जिगजैग वे में चलकर अगले तीन चार सालों में शायद टेन थाउजेंड पहले रेसिस्टेंस आएगा, जो यहाँ पर टेन थाउजेंड का रेसिस्टेंस है वो तो आएगा ही आएगा, उसके बाद में फर्दर यहाँ से रैली लेकर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास जा सकता है। एक और जो चार्ट पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ साफ-साफ नजर आ रहा है, that is the bigger reverse head and shoulder pattern. अगर आपको ये यहाँ पर नजर आए तो this was the left shoulder, ये पूरा यहाँ पर हेड है and this is becoming the right shoulder. इसके बेस पर जो टेक्निकल टारगेट हमारा निकल कर आता है, हम यहाँ पर रेगुलर चार्ट लेते हैं और इसके बेस पर हमारी जो डेप्थ है, डेप्थ इज ऑलमोस्ट ऑफ 5800 का जो पॉइंट है और 9820 के ऊपर हमने इसको प्लॉट किया। So target is coming, this is 15,638 और करंट प्राइस से लेकर ये टारगेट निकल कर आता है हमारा 81% प्रॉफिट, प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी का। ये 81% मेरे हिसाब से टू ईयर से ज्यादा नहीं लेना चाहिए और अगर टू इयर्स में हमारा 81% का गेन आ जाता है इतनी स्ट्रॉन्ग कंपनी का, तो उससे अच्छा आ, मुझे और कुछ नजर नहीं आता। So this was the detailed analysis of Maruti Suzuki. यहाँ पर आ, सीखने की ज़रूरत होती है, आ, जिस तरीके से मैं आपको आ, सिखाने के लिए इन सब चीज़ों की मेहनत करता हूँ, वैसे ही आपने भी यहाँ पर अपने नोट्स बनाकर वीडियोस को दोबारा देखकर वीडियोस को शेयर करके अपने दोस्तों की भी हेल्प करनी है और अपने भी नोट्स बनाकर बैक टेस्टिंग करनी है और अपने आप को रिच बनाने पर यहाँ पर मेहनत करनी है, क्योंकि रिच बनने का रास्ता यहाँ पर सच्चे होने से, मेहनती होने से और अपने आप को बुरी आदतों से बचाने से, अपने आप को यहाँ पर फालतू का टाइम वेस्ट करने से बचाने से, उन सब चीज़ों के कॉम्बिनेशन से है। चैंटिंग भी हेल्प करती है और यहाँ पर बड़ों की ब्लेसिंग्स भी हेल्प करती है। तो आ, मैं आपके साथ अपनी नॉलेज शेयर करता रहूंगा, आप दोस्तों के साथ शेयर करते रहो, ब्लेसिंग्स देते रहो, ब्लेसिंग्स मिलती रहेंगी, मेरा भी काम चलता रहेगा और आपका भी यहाँ पर। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।